वेलकम बैक, नमस्कार, मैं हूं गोपाल शर्मा और आप देख रहे हैं CorelDRAW 2021 ट्यूटोरियल। इस क्लास में आप सीखेंगे टेक्स्ट टूल के बारे में। CorelDraw में टेक्स्ट टूल क्या है, कितने तरीके से हम लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें कितनी तरह के हमें प्रॉपर्टीज़ और कस्टमाइजेशन मिलता है, इन सारी चीज़ों के बारे में। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिएगा। चलिए टॉपिक पर रिटर्न आते हैं और हम लोग बात कर रहे थे टेक्स्ट टूल की। इससे प्रीवियस जो टूल्स हैं उनके बारे में मैंने प्रीवियस क्लासेस दे रखे हैं, अगर आपने नहीं देखे हों तो चैनल में जाके देख सकते हैं। CorelDRAW में हमें टेक्स्ट टूल में दो तरह के टेक्स्ट इंसर्ट करने के ऑप्शन मिलते हैं। पहला है आर्टिस्ट टेक्स्ट और दूसरा है पैराग्राफ टेक्स्ट। टेक्स्ट टूल आपको टूल बार में यहाँ पे नजर आ जाएगा, इस पे क्लिक करना है। इसका शॉर्टकट होता है F8। इसको लेके अगर आप अपने ड्राइंग एरिया पे क्लिक करते हैं और टाइप करना शुरू करते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ, तो ये एक आर्टिस्ट टेक्स्ट कहलाएगा। लेकिन अगर आप माउस से क्लिक करते हैं, होल्ड करते हैं और ड्रैग करते हैं और कुछ इस तरह का एक ब्लॉक बना लेते हैं, तो इसके अंदर अगर आप कुछ लिखते हैं जैसे, तो ये एक पैराग्राफ टेक्स्ट कहलाएगा। ये दो तरह से आप CorelDRAW में टेक्स्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। अब दोनों में क्या फ़र्क है, किस तरह से कस्टमाइज करेंगे, सारी चीज़ें बताऊंगा। और लास्ट में इनके जो सुपर ट्रिक्स हैं उन्हें भी जरूर बताऊंगा, जैसे हमेशा बताता हूं। तो लास्ट तक वीडियो को देखिएगा और कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो कुछ ना कुछ छूट जाएगा। एकदम एब्सोल्यूट बिगनर ट्यूटोरियल है तो कुछ भी छोड़िएगा नहीं, क्योंकि एक भी पॉइंट अगर छूटा तो समझ में नहीं आएगा। तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे कि इस पे आगे क्या कर पाएंगे। तो अगर आप पिक टूल लेते हैं और आर्टिस्ट टेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो उस पे आपको रिसाइज हैंडलर नजर आएंगे, जिन्हें क्लिक करके ड्रैग करते हुए आप इसके साइज को कुछ इस तरह से रिसाइज कर सकते हैं, जैसे चाहें। आप हाइट में चेंज करना चाहें, आप विड्थ में चेंज करना चाहें, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। देखिए मैं वापस वहीं ला रहा हूँ, है ना। और अगर आप पैराग्राफ पे क्लिक करते हैं तो पैराग्राफ पे क्या होगा, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ मैं इसे और स्क्रॉल करते हुए पहले ऊपर ले आता हूँ। ओके, अब ये देखिए ये पैराग्राफ पे लिखा हुआ है, यानी एक ब्लॉक का इस्तेमाल हमने किया है। अब अगर इसके किसी रिसाइज हैंडलर पे मैं क्लिक करके इसे ड्रैग करता हूँ तो इसके अंदर जो टेक्स्ट है उसका साइज चेंज नहीं होता। हाँ, यहाँ पे जो ब्लॉक है उसका साइज जरूर चेंज हो जाता है और यही है इसकी खासियत। आप कहेंगे इसमें क्या बात है, तो चलिए समझाता हूँ। अगर इस ब्लॉक को आप छोटा करेंगे, बड़ा किया तो कुछ नहीं हुआ था, अगर छोटा करेंगे और इसके अंदर जो भी टेक्स्ट है उससे कहीं ज़्यादा छोटा कर लिए तो टेक्स्ट जो है वो नीचे आ जाएगा इस तरह से। अगर नीचे नज़र नहीं आवे तो यहाँ पे ब्लॉक जो दिया हुआ है इसे क्लिक करके ऐसे ड्रैग कीजिएगा, ऊपर करेंगे तो टेक्स्ट छिप भी जाएगा। तो इस ब्लॉक को आप इस तरह से बड़ा या छोटा कर सकते हैं और उसके अंदर जो भी टेक्स्ट लिखा रहेगा वो उसके अंदर रैप होगा, उसका साइज चेंज नहीं होगा। तब आप पूछेंगे कि इसमें साइज कैसे चेंज करेंगे, तो जो भी हम लोग ग्लोबल प्रॉपर्टीज पाते हैं किसी भी टेक्स्ट टूल के साथ किसी भी सॉफ्टवेयर में, वो इसके साथ भी मिलेगा। अर्थात आप टेक्स्ट टूल लें, टेक्स्ट टूल लेने के बाद इसे सिलेक्ट करें, सिलेक्ट करते हैं ऊपर प्रॉपर्टी बार में आपको टेक्स्ट से संबंधित सारे टूल्स नजर आने लगे, जिसमें पहला है फॉन्ट, फिर है साइज, इसके बाद इसके स्टाइल्स, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन वगैरह। यहाँ पे आपको अलाइन मिल जाता है पैराग्राफ का। आगे बढ़ेंगे तो बुलेट एंड नंबरिंग मिल जाता है और यहाँ पे आपको ड्रॉप कैप मिल जाता है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको एडिट टेक्स्ट मिल जाता है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाती हैं। जो आपको करना हो वो आप कर सकते हैं। जैसे हमें सबसे पहले इसका फ़ॉन्ट चेंज करना है तो क्लिक किया हमने और यहाँ से जो भी फ़ॉन्ट लेना चाहते हैं वो ले लेंगे। उसके अनुसार आपका टेक्स्ट ब्लॉक हो या तो फिर आपका आर्टिस्ट हो, दोनों में ही फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं। अब एक एक करके सारी चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहला आ गया इंसर्टिंग टेक्स्ट, तो हमने टेक्स्ट को इंसर्ट कर लिया। दूसरा है एडिट टेक्स्ट, टेक्स्ट को सुधारेंगे कैसे, बदलेंगे कैसे। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम पैराग्राफ में टी को कैपिटल करना चाहते हैं, तो इसके लिए टेक्स्ट टूल लेंगे और यहाँ क्लिक करेंगे, टी को मिटा देंगे, शिफ्ट के साथ टी टाइप करेंगे और ये हो गया चेंज। इसी तरह आर्टिस्ट वाले में भी टेक्स्ट टूल लेके अगर हम क्लिक करेंगे तो उस पर भी हमारा कर्सर आ जाएगा, जिसे हम यूज कर सकते हैं मिटाने के लिए और फिर यहाँ पे इस तरह से एडिट कर सकते हैं। तो आपने टेक्स्ट को इंसर्ट करना और एडिट करना दोनों सीख लिया। अभी हमने थोड़ी देर पहले इसका फॉन्ट चेंज करना सीखा था। चेंज करने के लिए चाहे आप पैराग्राफ में हो या आर्टिस्ट में हो, उसे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ से आप जो भी फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं उस पर जाके क्लिक कर दें, उसके अनुसार आपका फॉन्ट का जो स्टाइल है वो चेंज हो जाएगा। नीचे अगर पैराग्राफ है तो आपको यहाँ पे सहूलियत मिलती है कि आप एक एक अक्षर को भी चेंज कर सकते हैं, आर्टिस्ट में भी कर सकते हैं, जिसको भी सिलेक्ट करना हो। और हम सैंपल का ही सिर्फ यहाँ से चेंज कर रहे हैं फॉन्ट का नाम। देखिए तो ये चेंज हो गया, जो भी फॉन्ट हमने लिया उसके अनुसार से इसका फॉन्ट बदल गया। तो आप एक एक अक्षर का भी बदल सकते हैं और पूरे का पूरा जो स्ट्रिंग है उसको भी आप बदल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिलेक्शन टूल के साथ आप आर्टिस्ट हो या पैराग्राफ हो, दोनों में ही किसी का भी फॉन्ट आप चेंज कर सकते हैं। सेम उसी तरह अगर साइज आपको चेंज करना हो तो पूरे का चेंज करना हो तो बस क्लिक कर दीजिए और यहाँ से जाके फॉन्ट साइज चेंज कर लीजिए जैसा आप चाहते हैं। और अगर इसी तरह से आप पैराग्राफ में चाहते हैं तो उस पर भी क्लिक कीजिए और यहाँ से आप जो भी साइज लेंगे वो साइज उस पर अप्लाई हो जाएगा। लेकिन अगर किसी एक अक्षर का चेंज करना हो तो आप टेक्स्ट टूल ले सकते हैं, या तो फिर डबल क्लिक कीजिएगा तो भी आपका टेक्स्ट टूल आ जाएगा। तो जिसे भी आपको चेंज करना हो साइज उसे सिलेक्ट करें, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाएं और फॉन्ट साइज पे जितना साइज लेना हो उस पर क्लिक कर दें और वो साइज यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा।
नेक्स्ट है इनके बीच का स्पेस। अगर आपको इनके बीच का स्पेस चेंज करना हो तो इसके लिए आप शेप टूल का इस्तेमाल करेंगे। शेप टूल का शॉर्टकट होता है एफ टेन, तो शेप टूल पे क्लिक करें। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दो पॉइंट्स नजर आएंगे, एक ये और एक ये। ये जो है ये अक्षरों के बीच में दूरी को घटाता बढ़ाता है, जबकि ये वाला जो है वो लाइन से लाइन के बीच में दूरी को घटाता बढ़ाता है। अब यहाँ पर तो ये सिंगल लाइन है, चलिए मैं इसे साइड कर देता हूँ, इसे भी साइड कर देता हूँ। यहाँ से मैं एक ऐसा ले लेता हूँ जिसमें दो लाइनें हैं, ये मैं ले लिया हूँ। अब यहाँ पे मैं शेप टूल ले रहा हूँ, तो इसको अगर मैं क्लिक करके ऐसा ड्रैग करूँगा तो आप पाएंगे कि हमारी जो लाइन है वो एक दूसरे से दूर हो रही है। तो इसे हम लोग लाइन spacing बोलेंगे और इसे हम लोग text spacing बोलेंगे। ये देखिए, ये हॉरिजॉन्टली टेक्स्ट को चेंज करता है स्पेस और ये वर्टिकली चेंज करता है स्पेस टेक्स्ट का। अगर हम पैराग्राफ पे क्लिक करते हैं तो पैराग्राफ पे भी सेम यही ऑप्शन हमें देखने को मिलता है। अगर हम इसे नीचे ड्रैग करते हैं तो इसका लाइन स्पेस चेंज हो जाएगा, और अगर इसे हम लोग हॉरिजॉन्टली इस तरह से ड्रैग करते हैं तो इसके बीच का जो हॉरिजॉन्टली स्पेस है यानी अक्षर से अक्षर के बीच की दूरी जो है वो चेंज हो जाती है। पैराग्राफ हो या फिर आपका आर्टिस्ट हो, दोनों में ही आप पिक टूल को लेते हुए डबल क्लिक अगर करेंगे तो इनमें आपका रोटेशन और स्क्यू ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, जिसके द्वारा आप इसे इस तरह से स्क्यू कर सकते हैं, इस तरह से इसे रोटेट कर सकते हैं, जो कि हमने शेप के साथ किया था। मतलब ये भी शेप की तरह ही यूज होने लगता है। सेम इसी तरह से अगर पैराग्राफ पे हम डबल क्लिक करते हैं, यहाँ पर भी आपको स्क्यू का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर भी आपको रोटेट का ऑप्शन मिल जाता है। इस क्लास में यहीं तक। इस क्लास में आपने text tool के बारे में सारा कुछ सीख लिया है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर फर्स्ट टाइम आए चैनल पे तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।